तो जनाब अपने JavaScript कोर्स में आज डे नंबर 29 और जनाब आज के दिन हम लोग JavaScript में hoisting का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। ये जनाब इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर आप JavaScript को कोई भी इंटरव्यू दे रहे हैं तो 90% चांस है कि hoisting से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको दिया जाने वाला है। साथ में अगर आप कोई कोड को डिबग करते हैं तो उसके अंदर भी ये कॉन्सेप्ट का लॉजिक बहुत ज्यादा काम आता है। तो प्लीज इस वीडियो को एंड टू एंड देखिएगा और सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाने वाली है। चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। तो जनाब हम लोग आ चुके हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। चलिए हम लोग समझते हैं hoisting का कॉन्सेप्ट, ठीक है। आप सबसे पहले समझो ये है hoisting, ठीक है। एक होता है होस्टिंग, वो अलग चीज़ होती है। उसमें क्या होता है कि hoisting, जैसे आप अपनी वेबसाइट के डेटा को ऑनलाइन सर्वर पर रखते हो और सभी लोग आपकी वेबसाइट को एक्सेस कर पाते हैं, मतलब एक तरीके से आप ये बोल सकते हो अपनी वेबसाइट को इंटरनेट पे ले जाना, वो hoisting का कॉन्सेप्ट अलग होता है। यहाँ पर है hoisting, एच ओ आई लगा हुआ है, ठीक है। दोनों में काफ़ी अंतर है। hoisting क्या होता है कि JavaScript के अंदर एक कॉन्सेप्ट है कि कैसे कोई चीज़ें के डिक्लेरेशन हो रहा है, कैसे चीज़ें एक्चुअल में वर्क कर रही हैं, और ये लॉजिकल कॉन्सेप्ट है। चूंकि इस पे आपका इंटरव्यू के दौरान काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ये अपने आप में ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए इसको क्लियर करते हैं और एक एक पॉइंट को समझते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है hoisting in JavaScript is a mechanism where variable and function declaration are moved to the top of their containing scope during the compilation phase regardless of where they are declared in the code. ठीक है, डिक्लेयर्ड इन द कोड, इस लाइन पे ध्यान रखना, अभी बताएंगे। This allows variables and functions to be used before they are actually declared in the code. मतलब फिर यहाँ पे एक लाइन और लिखी गई है, JavaScript only hoist declaration not initialization. तो इस लाइन को थोड़ी देर के लिए होल्ड करते हैं, बाकी समझते हैं। hoisting का कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि JavaScript में जब भी आप किसी चीज का डिक्लेरेशन करते हैं, डिक्लेरेशन का मतलब है हो सकता है कोई वेरिएबल हो, मान लो मैंने लेट ए, ये एक वेरिएबल बनाया, इसको बोलेंगे डिक्लेरेशन, ठीक है। या वेर एक्स, कोई भी ऐसा आप वेरिएबल बनाते हो उसको डिक्लेरेशन बोलते हैं। या फिर कोई फंक्शन, जैसे फंक्शन कीवर्ड आपने लिखा, उसके बाद में आपने सम नाम का कोई फंक्शन बनाया इस तरीके से और यहाँ पर उसकी डिफिनेशन लिखी, ये आपका डिक्लेरेशन हो गया, ठीक है। और इसको जब यूज करोगे तो यूज इस तरीके करोगे, सम लिख के पैरेंथेसिस ब्रैकेट इस तरीके, तो इसको बोलते हैं कॉल करना, और ये ऊपर है डिक्लेयर करना। तो आप किसी भी चीज का डिक्लेरेशन करो JavaScript में, चाहे वो वेरिएबल हो चाहे वो फंक्शन हो, आप कहां पर करते हो ये मायने नहीं रखता है। हो सकता है कि आप डिक्लेरेशन क्या करो, बॉटम में कर दो यहां पर, और यूज उसको ऊपर कर रहे हो। फिर भी जब JavaScript कंपाइल होती है, मतलब जब JavaScript को रन किया जाता है, रनिंग फेज में होती है, इंटरप्रेटर जब उसको कोड को पढ़ रहा होता है, तो JavaScript ऑटोमेटिक करते क्या है कि जितनी भी डिक्लेरेशन होती हैं, चाहे वो वेरिएबल्स की हो चाहे वो फंक्शंस की हो, उनको ऑटोमेटिक टॉप पे ले आता है, ठीक है। और यहाँ पे वही चीज लिखा है कि फर्क नहीं पड़ता है कि आपका कोड कहाँ पर है, ठीक है, आपने उसको कोड को कहाँ पर लिखा हुआ है, ये सभी वेरिएबल्स एंड फंक्शंस को यूज करने से पहले, before they use are actually declared in the code, कहाँ पर मतलब किसी भी जगह पर है ये उसको टॉप पर ले आता है, ठीक है। या, या लाइन देखो, top of their containing scope, जहां पर भी ये है उसके टॉप पर ले आता है, उस स्कोप के टॉप पर। तो ये चीज समझ लिया है कि होस्टिंग का कहने का मतलब है कि आप किसी भी चीज को डिक्लेयर कर रहे हो, वो वेरिएबल या फंक्शन, उसको टॉप पर ले आना। अब इस चीज को यहाँ पे कोड में समझते हैं, क्योंकि ऐसे थ्योरिकल तो बहुत ज्यादा डाउट लग रहा होगा, मुझे अनुमान है इस चीज का। सबसे पहले मैं एक छोटा सा एग्जांपल दिखाऊंगा, अभी होस्टिंग का कॉन्सेप्ट नहीं दिखा रहा हूँ, एक नॉर्मल आपको लॉजिक बताऊंगा कि जैसे आप यहाँ पे एक वेरिएबल बनाए वेर ए, ये वेरिएबल बनाए और फिर आप इसको कंसोल में प्रिंट कराना चाहते हो, ठीक है। तो मैंने कहा कंसोल में ये प्रिंट कराना चाहते हैं। अब मुझे बताओ कि क्या आंसर आएगा जब आप इसको कंसोल पे देखोगे तो रिजल्ट क्या आएगा। कुछ लोग कहेंगे सर एरर आएगा, कुछ लोग कहेंगे सर कुछ भी प्रिंट नहीं होगा क्योंकि इसमें आपने कोई वैल्यू नहीं डाली है। तो मेरा कहने का मतलब है कि जब भी हम लोग इसको रिजल्ट कराएंगे तो वो आएगा अनडिफाइंड लिख के, क्योंकि होता क्या है JavaScript ऑटोमेटिक जब भी आप कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हो और उसके अंदर वैल्यू नहीं डालते हो, जिसको बोलते हैं वैल्यू इनिशियलाइज ना करना, तो JavaScript ऑटोमेटिक क्या करती है, वेर ए के अंदर अनडिफाइंड डाल देती है, ठीक है, ये डाल देती है। वो आपको नहीं दिख रहा है पर ऑटोमेटिक उस कंटेनर के अंदर अनडिफाइंड पड़ा हुआ है। चलिए इस चीज का पता लगाते हैं। सबसे पहले हम लोग करते हैं लाइव एंड कंसोल पे इसको खोल लेते हैं, यहाँ पे इंस्पेक्ट विंडो पे एंड कंसोल पे ओपन कर लिया और अब देखते हैं यहाँ पे रिफ्रेश करके, तो देखिए अनडिफाइंड आ रहा है। ओके, तो ये इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखना है, चाहे वायर कीवर्ड से आप कोई वेरिएबल बनाओ, चाहे लेट से, चाहे कॉन्स्ट से, तीनों के साथ सेम कॉन्सेप्ट है कि अनडिफाइंड ही आएगा, क्योंकि JavaScript ऑटोमेटिक इतनी स्मार्ट है कि कोई भी डिक्लेयर किए गए वेरिएबल के अंदर ऑटोमेटिक से अनडिफाइंड वैल्यू डाल देती है। अब होस्टिंग के कॉन्सेप्ट पे आते हैं। मान लो मैं यहाँ पे ग्रीट नाम का आप कोई भी अलग टाइप का कोई भी एक फंक्शन कॉल करो, ठीक है, जो आपने बनाया ना हो। ओके, अब देखो मैं जैसे यहाँ पर पैरेंथेसिस लगा रहा हूं तो ये ऑटोमेटिक क्या कर रहा है, इसको कोई और चीजें ओपन कर रहा है स्निप्ट के थ्रू। चलिए मैं इसको ये करता हूं, मैंने इसको कॉल किया। अब बताइए क्या ग्रीट नाम से कोई फंक्शन यहाँ पे दिख रहा है पूरी विंडो में आपको? आप कहोगे नहीं सर कुछ नहीं दिख रहा है। अगर मैं इसको यहाँ पे कॉल करूंगा तो क्या दिख रहा है, ग्रीट इज नॉट डिफाइंड, मतलब ग्रीट को आपने डिफाइन नहीं किया है, इसको डिक्लेयर नहीं किया है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि भैया हमको करना पड़ेगा, करते हैं। तो ऊपर हम लोग आते हैं किसी भी फंक्शन को बनाने के लिए सबसे पहले नॉर्मल अगर फंक्शन बनाना है तो फंक्शन कीवर्ड लिखा, ग्रीट नाम से बनाना है तो बना लेंगे इस तरीके से, कर्ली ब्रैकेट ओपन किया, कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर मान लो मैंने गुड मॉर्निंग प्रिंट करा दिया। ओके, अब क्या करते हैं, इसको देखते हैं क्या ये फंक्शन चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो कॉल करने पे ये फंक्शन चल रहा है। क्यों चल रहा है? क्योंकि आप कहोगे सर जैसे ही आप इसको कॉल कर रहे हो तो इस JavaScript को पता है कि हाँ ये फंक्शन बना हुआ है। तो इंटरप्रेटर आप हमेशा से ही जानते हो कि ऊपर लाइन नंबर वन से लाइन नंबर फाइव की तरफ पढ़ते हुए चलता है। तो वो पहले आया होगा, उसने इसको पढ़ा होगा कि अच्छा एक फंक्शन बना हुआ है। फिर जब लाइन नंबर फाइव पे देखा कि अच्छा इस फंक्शन को चलाने के लिए भी बोला गया, कॉल करने के लिए भी बोला गया है, तो वो चला देगा। पर अगर मैं पूछूं कि इस फंक्शन को अगर मैं उठा लूं और ग्रिड के नीचे लिख दूं, ठीक है, तो अब ये मान लो इसको पहले कॉल किया जा रहा है और डिक्लेयर बाद में किया जा रहा है, तो क्या होगा एक्चुअल में? क्या कोई एरर आएगा या कोई पर्टिकुलर वार्निंग का मैसेज जनरेट होगा या फिर ये प्रिंट हो जाएगा? आपके हिसाब से क्या हो सकता है? ठीक है, ये तो वही बात भाई कि अभी कोई चीज़ बनी नहीं है और आप डिमांड पहले कर रहे हो उस चीज़ की खाने की। सेम बात है कि मान लो इंटरप्रेटर तो ऊपर लाइन नंबर वन से पढ़ता हुआ चलेगा लाइन नंबर एट तरफ, तो पहले तो ये देखेगा कि कॉल करना है, और जब कॉल करने जाएगा तो उसको कुछ मिलेगा नहीं क्योंकि अभी ऊपर तो डिक्लेयर हुआ नहीं है, डिक्लेयर तो लाइन नंबर सिक्स पे हुआ है, तो जाहिर सी बात है यहाँ एरर देना चाहिए। आपके हिसाब से ये होगा जिनको होस्टिंग का कॉन्सेप्ट नहीं पता है। पर JavaScript में होस्टिंग का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि भले ही डिक्लेरेशन नीचे किया गया है फिर भी हमको यहाँ पर इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। गुड मॉर्निंग। आप कहोगे सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जैसे ये डिफिनेशन में बोला गया था कि आप डिक्लेरेशन कहीं पर भी करो, इस पूरे कोड एडिटर में मान लो आपने डिक्लेरेशन इसके 20 लाइन नीचे भी कर दी, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, और कॉल आपने ऊपर कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब भी कभी कोड क्या होगा, कंपाइलेशन होगा, ठीक है, कंपाइलेशन फेज से गुजरेगा तो वहां पर क्या होगा, ये जो डिक्लेरेशन है JavaScript ऑटोमेटिक इसको उठाएगा और इसको ग्रिड के ऊपर रख देगा। वो आपको नहीं दिखेगा क्योंकि आप कोड एडिटर पे देख रहे हो सामने से, तो आपको ये कोड इसके नीचे ही यहाँ से दिखेगा, ठीक है, इसके नीचे ही यहाँ दिखेगा। पर एक्चुअल में हो क्या रहा है, JavaScript जब भी कोड को रन करने जाती है तो इंटरप्रेटर करता है क्या है, इसको पढ़ते समय जितनी भी डिक्लेरेशन होती है, चाहे वो वेरिएबल की हो चाहे वो फंक्शंस की हो, सारी को उठाता है और हमेशा कॉलिंग के ऊपर रखता है। ये कॉन्सेप्ट होस्टिंग कहलाता है। इस वजह से भले ही हम लोग इसको नीचे रख रहे हैं पर JavaScript रन रनिंग के दौरान, कंपाइलेशन के दौरान इसको ऊपर कर दे रहा है और हमें एरर देखने को नहीं मिल रहा है। ये होस्टिंग का कॉन्सेप्ट है। अब इसमें कुछ और फंडे हैं छोटे-छोटे से, उनको भी समझ लेते हैं। वेरिएबल्स के साथ अब हम लोग ज़्यादा समझेंगे, फंक्शंस के साथ तो आपको क्लियर है कि नॉर्मल फंक्शन अगर आप पहले कॉल कर देते हो बाद में डिक्लेयर करते हो तब भी एरर नहीं देगा, वो चलेगा। अब मान लो मैंने वार ए नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर किया। अब मैं ये क्या कर रहा हूँ, अभी मैं होस्टिंग के बारे में कुछ भी नहीं बता रहा हूँ, सीधे दिखा रहा हूँ कि डिक्लेरेशन, इनिशियलाइजेशन और कॉलिंग में क्या अंतर होता है अगर किसी को नहीं मालूम है, क्योंकि अगर यही में अंतर पता नहीं होगा तो एक्चुअल में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी कॉन्सेप्ट को समझने में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर तीनों में अंतर लिखे दे रहा हूँ, ठीक है।
असाइनमेंट करना, किसी चीज में कोई वैल्यू डालना अपने आप में इनिशियलाइजेशन कहलाता है। अब कंसोल डॉट लॉग में उसको यूज़ करना, मान लो ए को मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ, इसको क्या कहते हैं, कॉल, ठीक। तो जब आप किसी सी वेरिएबल को बनाते हो उसमें कोई वैल्यू नहीं डालते, उसको बोलते हैं डिक्लेराइजेशन, सॉरी डिक्लेरेशन, ओके। और जब आप वेरिएबल में कोई वैल्यू डाल देते हो तो कहते हैं उसमें वैल्यू असाइन कर दी गई है, असाइनमेंट बोलते हैं। और जब उस वेरिएबल को यूज किया जाता है किसी भी फंक्शन के थ्रू या किसी मेथड के थ्रू, तो उसको बोलते हैं कॉल करना, कॉल लगाना, ओके। तो एक वेरिएबल बनाकर डायरेक्ट अगर आप इस तरीके करते हो, let a is equal to five, इसको इनिशियलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है, इनिशियलाइजेशन। तो ये चीजें तीनों क्लियर हैं आपको। अब हम लोग आते हैं कॉन्सेप्ट पे, समझना मेरी बात। मैं थोड़ी देर के लिए क्या करता हूँ, a is equal to seven लिखता हूँ, ओके। फिर मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैं कहता हूँ ए की वैल्यू को प्रिंट करा दो, और फिर नीचे मैं आता हूँ डिक्लेरेशन कर देता हूँ ए को। ध्यान से देखो, मैंने पहले वैल्यू को क्या किया, असाइनमेंट कर दिया है, एक वेरिएबल के अंदर डाल दिया है। अभी क्या ए बना हुआ है? नहीं, इस स्टेज तक तो ए बना नहीं है। उसके जस्ट दूसरी लाइन में हम लोग ने उस वेरिएबल को यूज भी कर लिया, मतलब उसको कॉल भी कर लिया। क्या यहाँ तक कोई वेरिएबल डिक्लेयर था, बना था? नहीं। डिक्लेरेशन तो सर लाइन नंबर फोर पे हुआ जाकर, ए नाम का वेरिएबल तो लाइन फोर में बना है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि जब भी मैं इसका रिजल्ट देखूंगा तो मुझे रिजल्ट क्या दिखेगा? जाहिर सी बात है, अगर पहले, अगर थोड़ी देर पहले से आप कॉन्सेप्ट समझ रहे होंगे तो आप बता दोगे यहाँ सेवन दिखेगा। कहोगे सर क्यों? थोड़ा सा ध्यान से देखो, आपको समझ में आएगा ऐसा क्यों। जैसे ही आपने ये कोड लिखा, ये कोड जाएगा कंपाइलेशन की फेस में, मतलब रनिंग के फेस में। JavaScript में मैंने आपको अभी होस्टिंग का कॉन्सेप्ट बताया कि जब भी कोई चीज डिक्लेरेशन आप करते हो, भले ही आप उसको 20 लाइन नीचे कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है डिक्लेरेशन आप कहाँ कर रहे हो। JavaScript इसको उठाएगा और इसको ऊपर लाकर रख देगा। अब मान के चलो कि इसने उठाया, इसको ऊपर लाके रख दिया, तो अब तो बता सकते हो कि यहाँ पर क्या प्रिंट होगा। अब जाहिर सी बात है कि एक वेरिएबल डिक्लेयर हो गया, उसके अंदर एक वैल्यू भी डाल दी गई, इनिशियलाइज कर दी गई और उसको कंसोल द्वारा कॉल भी कर दिया गया, तो क्या आएगा, वैल्यू सेवन प्रिंट होगी, ठीक है। ये देखो यहाँ पे वैल्यू सेवन आ रही है, बट आप ये चीज देख नहीं पाओगे। एक्चुअल में ये चीज आपको दिखेगी यहीं पर, क्योंकि आपने यहाँ लिखा है कोड एडिटर में, पर बिहाइंड द सीन कंपाइलेशन में ये हो क्या रहा है, ये यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, कंपाइल होते समय, पर आपको दिखेगा ये यहीं पर है। तो आपको सिर्फ ये लॉजिक लगाना है कि अगर ये यहाँ पर वैल्यू इनिशियलाइज की गई है, यहाँ पर कॉल की गई है और डिक्लेरेशन इसके ऊपर अगर आ जा रहा है बिहाइंड द सीन, तो क्या चीज प्रिंट होगी। इतना लॉजिक लगाना है, होस्टिंग आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। अब इसी में और थोड़ा मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हम लोग करने क्या वाले हैं, इसको उठा लें दोनों को इस तरीके से, ठीक है, और इसको कंसोल के नीचे ले आए। अब मेरे को बताओ कि क्या प्रिंट होगा जब कंपाइल होकर इसको रन करेंगे, ठीक है। कंपाइलेशन की या इंटरप्रेशन के दौरान क्या चीज आएगी। तो सर जाहिर सी बात है, अगर किसी ने सेवन कहा है तो वो बिल्कुल गलत है।
ए की वैल्यू सेवन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? आपने पहले कॉल किया, फिर डिक्लेयर किया, फिर वैल्यू इनिशियलाइज किया, फिर वैल्यू असाइन की, ठीक है। अब जब भी कंपाइलेशन होगा तो हमेशा ध्यान रखें कि होस्टिंग ये कहती है कि हम सिर्फ डिक्लेरेशन को ऊपर लाएंगे, वैल्यू जिसमें इनिशियलाइज की जा रही है या वैल्यू जिसको असाइन की जा रही है उस लाइन को हम ऊपर नहीं लेकर आएंगे। ये लाइन सर हमेशा नीचे ही रहेगी, सिर्फ आपकी डिक्लेरेशन वाली लाइन जो है इसको ये क्या करेगा, ऊपर उठाकर लाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक लाइन मैंने कहा था कि इसको मैं बाद में बताऊंगा, तो इस लाइन पर जरा ध्यान से देखो, मैंने लिख भी रखा है JavaScript only hoist declaration not initialization. मतलब JavaScript ये कहती है कि भैया हम सिर्फ डिक्लेरेशन का ठेका ले रखे हैं, हम डिक्लेरेशन को तो ऊपर ले आएंगे, आपने वैल्यू इनिशियलाइज कर रखी है उसको मैं ऊपर लेके नहीं आऊंगी, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। तो अब आप लॉजिक ये लगाओ कि जब ये कोड पूरा चल चुका होगा तो JavaScript बिहाइंड द सीन इसको ऊपर सिर्फ लेके आई है क्योंकि ये डिक्लेरेशन है और ये इनिशियलाइजेशन है, इससे उसको कोई लेना देना नहीं है। तो अब यहां तक क्या हुआ, यहां तक एक वेरिएबल बन चुका है पर इसके अंदर कोई वैल्यू अभी नहीं पड़ी हुई है, पर हम लोग इसको कॉल कर रहे हैं। तो जब वेरिएबल के अंदर कोई वैल्यू नहीं पड़ी होती है तो कौन सी वैल्यू होती है, सबसे स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाई थी अनडिफाइंड, ओके। तो अभी इसके अंदर जब कोई आपने खुद से कोई वैल्यू नहीं डाल रखी है तो इसके अंदर अनडिफाइंड है और आप ये देख सकते हैं। ये आपका एक और फंडा था, ठीक, इतना क्लियर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर मैं इसको यहां लेकर आता हूं और यहां से ये कर देता हूं, अब बताइए क्या होगा। कंसोल जब चलेगा तो हम लोगों ने क्या किया है, पहले कॉल किया है, फिर हम लोगों ने क्या किया, डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन एक साथ कर दिए, मतलब वेरिएबल बना भी एक साथ दिया है और उसमें वैल्यू भी एक साथ डाल दी है। तो रिजल्ट में कंसोल के अंदर क्या वैल्यू आएगी, अनडिफाइंड आएगी, कोई एरर आएगा या सेवन प्रिंट होकर आएगा। किसी ने अगर ये कहा है कि सर एरर आ सकता है तो, तो बिल्कुल गलत हो। किसी ने अगर ये कहा कि वैल्यू सेवन आएगी तो आप भी गलत हो। अगर कोई कह रहा है कि सर अनडिफाइंड आएगा, कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका होस्टिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर है, आप सही हैं। क्यों? बात यह है कि इसने अभी अभी एक रूल क्लियर किया है कि हमको सर सिर्फ डिक्लेरेशन से मतलब है, हमको इनिशियलाइजेशन से मतलब नहीं है। तो हम क्या करेंगे, यहां से सिर्फ डिक्लेरेशन को उठाएंगे इस तरीके से, उसको ऊपर ले जाएंगे और पेस्ट कर देंगे। नीचे इनिशियलाइजेशन में आपने क्या वैल्यू दी है, सात दियो, सत्तर दियो, सात हजार दियो, उसको कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ डिक्लेरेशन का ठेका ले रखे हुए, उसने वो अपना काम कर दिया। अब ऐसे में जब आप इसको प्रिंट कराओगे तो अनडिफाइंड आएगा, ओके, ये चीज होती है। तो अगर आप नीचे वैल्यू इनिशियलाइज करते हो तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ वो डिक्लेरेशन को ऊपर उठाकर लेके जाने वाला है। क्लियर है? अब अगर हम लोग पूछें कि क्या सर यही कॉन्सेप्ट लेट के साथ भी होगा या सिर्फ वेर के साथ हो रहा है, तो मैं किसी भी रिजल्ट को दिखाने से पहले ही आपको ये चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि सर जो लेट होता है और कॉन्स्ट होता है ये दोनों सगे भाई हैं, ठीक है। जो लेट के साथ अप्लाई होगा वही कॉन्स्ट के साथ अप्लाई होगा, पर लेट और कॉन्स्ट एक टीम में होते हैं और वार एक टीम में होता है। ऐसा क्यों? वार सर पहले आ गया था, जो JavaScript का ES6 वर्जन है उससे पहले जो वर्जन थे ES5, ES4, उनमें वार आ चुका था, क्योंकि वार शुरुआत से है। और लेट और कॉन्स्ट 2015 के बाद से जो JavaScript आई है उसमें दिए गए हैं। तो ये लेटेस्ट कीवर्ड हैं जिनसे हम लोग अब ज़्यादातर वेरिएबल बनाते हैं क्योंकि अब ज़्यादा सरल हो गया है। तो ध्यान रखें, होस्टिंग का कॉन्सेप्ट डायरेक्टली कभी भी लेट और कॉन्स्ट के साथ यूज नहीं होता है। लेट और कॉन्स्ट वर्क नहीं करते हैं होस्टिंग के साथ, ओके। क्यों नहीं करते इसका प्रमाण अभी आपके सामने दे देते हैं कि अगर यहाँ पर वायर है, थोड़ी देर के लिए लेट आते हैं और वायर है, तो आप बताओ क्या आएगा। जिसने वीडियो ध्यान से देखी वो तुरंत बताएगा सर अनडिफाइंड आएगा, और जाहिर सी बात है अनडिफाइंड आ रहा है। इससे क्या पता चल रहा है कि भले ही हम लोग कॉल ऊपर कर रहे हैं और वेरिएबल नीचे बना रहे हैं, फिर भी हम लोग ऑटोमेटिक JavaScript इसको ऊपर उठाकर यहाँ रख दे रही है और हम लोग इसको कॉल कर सकते हैं डिक्लेयर होने के पहले भी। पर अगर हम लोग यहाँ पे लेट कर दें, ठीक है, तो लेट में क्या है, जैसे ही आप इसको रन करोगे तो यहाँ एक एरर दिखेगा, can not access a before initialization at, ठीक है। तो ये कह रहा है कि हम लोग इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं जब तक इसके अंदर वैल्यू इनिशियलाइज ना हो। अब ये एरर एक्चुअल में आया कि उसके अंदर होस्टिंग का कॉन्सेप्ट क्यों अप्लाई नहीं हो रहा, इसको समझते हैं। बेसिकली JavaScript ये तो कर रही है कि इसको उठाकर ऊपर ले जा रही है, जैसे वो वायर के साथ करती है। वायर वाले वेरिएबल में भी यही चीज होती है कि वो डिक्लेरेशन को उठाकर टॉप पे पहुंचा रही है, और इसके साथ भी यही कर रही है। पर लेट के साथ ये प्रॉब्लम है कि अगर कोई डिक्लेरेशन ऊपर जाता है तो साथ ही साथ वैल्यू भी इनिशियलाइजेशन होनी चाहिए, ये होना चाहिए, ठीक है। देन ये इस तरीके से रन होगा, और इनिशियलाइजेशन कभी भी होस्टिंग ऊपर लेके जाती ही नहीं है, ऊपर सिर्फ डिक्लेरेशन ही जाएगी, इनिशियलाइजेशन से कोई लेना देना नहीं है। ये दोनों विरोधाभास होते हैं एक दूसरे के, कि वो कहता है कि हम सिर्फ डिक्लेरेशन को ऊपर भेजेंगे, इनिशियलाइजेशन को भेजेंगे नहीं, और लेट कॉन्स्ट ये कहते हैं कि भैया बिना इनिशियलाइजेशन के हम लोग पहले कॉल अगर आप कर रहे हो तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, हम नहीं कुछ करने देंगे। तो लेट और कॉन्स्ट के साथ वैसे सही बोले तो होस्टिंग का कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है। अब टेक्निकली बात करें तो कुछ आधार पे ये करता है, पर चूंकि ये इनिशियलाइजेशन नहीं करने देता इसलिए हम इसको यूज कर नहीं सकते। तो वायर का जो कॉन्सेप्ट है वो होस्टिंग के साथ ज़्यादा सही मैच होता है। अब एक मैजिक दिखाता हूँ आपको, काफ़ी इंटरेस्ट, इंटरेस्टिंग चीज़ आप सीखने वाले हो। अगर मैं यहाँ पर a is equal to five कर दूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं कर दूँ कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे मैं यहाँ पे डाल दूँ a की वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए, ठीक है।
जो कोई भी अभी तक JavaScript पढ़ रहा होगा तुरंत कहेगा सर एरर है, और जाहिर सी बात है सभी कहेंगे एरर है, क्योंकि भाई आपने वैल्यू तो दे दी ए को, पर ए बनाया कब? भाई ए बनाने के लिए तो लेट का यूज करोगे ए, ठीक है, या फिर आप वेयर का यूज कर लो ज़्यादा ज़्यादा ए, या बहुत ज़्यादा कोई आपकी कंडीशन है कि आप कॉन्स्ट का भी यूज़ कर सकते हो, बट ना आपने लेट का यूज़ किया ना वेयर का ना कॉन्स्ट का, तो ए बना कैसे? भाई कोई ये भी तो एक्सप्लेनेशन दे कि भाई जब वेरिएबल बना नहीं तो वैल्यू डाली किसके अंदर आपने, और जब वैल्यू आप डाल नहीं सकते हो किसी वेरिएबल के अंदर तो प्रिंट क्या कराओगे, एरर आएगा। और लगभग जितनी भी आपकी सी लैंग्वेज जैसी जितनी भी ये कोर लैंग्वेजेस हैं जावा, इनमें ही ये कॉन्सेप्ट है एरर आएगा। बट JavaScript अपने आप में एक अद्भुत लैंग्वेज है। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो देखिए फाइव प्रिंट हो गया। कहोगे सर ये कैसे हुआ? तो ये मज़ेदार चीज़ है एक्चुअल में कि JavaScript क्या करती है कि जब आप कोई वेरिएबल का डिक्लेरेशन नहीं करते हो और उसका यूज़ कर लेते हो तो वो एक्चुअल में बिहाइंड द सीन कर क्या रही है कि वेर ए अपने आप बना दे रही है, वो आपको नहीं दिख रहा है पर सिस्टम के अंदर वेर ए अपने आप बन जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे आप यूज कर सकते हो। पर इसके अंदर अगर आप चाहते हो कि नहीं यार इससे तो बहुत ज़्यादा एरर आ सकते हैं, पता ही नहीं चलेगा कि कोई वेरिएबल मैंने डिक्लेयर किया है और नहीं किया है, पर उसका यूज तो हम लोग कर रहे हैं, और जब भी कोई एरर या कोई बग आता है तो हम लोग जब डिबगिंग करते हैं तो वहां पर ही ज़्यादा प्रॉब्लम देता है कि कोई वेरिएबल नहीं बना है पर उसका यूज किया जा रहा है, तो अक्सर वहां पे हम लोग डिबग करने में फंस जाते हैं। तो इसके लिए JavaScript ने एक उपाय भी दे रखा है। आपको सिर्फ डबल कोटेशन में यहाँ क्या लिखना होगा, यूज स्ट्रिक्ट। यूज स्ट्रिक्ट आपने लिख दिया तो अब JavaScript को पता चल गया कि इसको अपना स्ट्रिक्ट वेरिएंट ऑन कर देना है, थोड़ा स्ट्रिक्टनेस अपने अंदर ले आनी है क्योंकि कोई भी फालतू में ऐसा यूज ना कर सके, बिना डिक्लेयर किए वेरिएबल को यूज ना किया जा सके। अब देखना चीज सेम है पर यहाँ पर फाइव प्रिंट होने की बजाय इसने कह दिया ए इज नॉट डिफाइंड, कि सर आपने ए बनाया नहीं है तो ए नहीं मुझे पता, ए नहीं चलेगा। सिर्फ हो किसकी वजह से रहा है, इस लाइन की वजह से। तो अगर आप इतना लिख देते हो डबल कोट में कि यूज स्ट्रिक्ट मोड, देन आप इसका यूज कर नहीं पाओगे, ठीक है। अब फाइव क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने कमेंट कर दिया है, और जैसे ही आप कमेंट हटाते हो ये देखो ये फिर से एरर शो कर देगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें जानने को मिली। एक और सिंपल सी चीज़ बता देते हैं, मैंने इसी कोर्स के अंतर्गत आपको बताया था फंक्शन एक्सप्रेशन के बारे में। फंक्शन एक्सप्रेशन एक्चुअल में होता क्या है, जब आप कोई वेरिएबल के साथ में फंक्शन लिखते हो, मान लो मैंने एक वेरिएबल बनाया सम नाम से, ठीक है, इसके साथ कोई फंक्शन लिख दो, मान लो इस तरीके से करके, इस तरीके कर्ली ब्रैकेट से, तो आपका क्या होगा, वो फंक्शन एक्सप्रेशन कहलाएगा। एग्जाम्पल मैं दिखाता हूँ, अभी तो मैंने ऐसे ही लिख दिया था, एग्जाम्पल दिखाता हूँ। जैसे मैं मान लो ग्रीट नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ और इसके अंदर क्या करता हूँ, एक एरो फंक्शन देता हूँ। एरो फंक्शन अपने आप में ही सर क्या होते हैं, एक वो होते हैं, क्या कहते हैं, फंक्शन एक्सप्रेशन, ठीक है, फंक्शन एक्सप्रेशन होते हैं। तो ये मैंने कर्ली ब्रैकेट ओपन किया और यहाँ पर मैं कंसोल डॉट लॉग में गुड मॉर्निंग प्रिंट करा दिया, ठीक है। तो अब ये देखिए, ये वेरिएबल है यहाँ तक का, इसके अंदर आपने एक एरो फंक्शन डाल दिया है। एरो फंक्शन हमेशा ज़्यादातर 90% केस में फंक्शन एक्सप्रेशन के रूप में यूज़ किए जाते हैं। कोई पूछता है फंक्शन एक्सप्रेशन क्या है, तो आप बोल सकते हो जब किसी फंक्शन को हम लोग किसी वेरिएबल के साथ यूज़ करते हैं उसको फंक्शन एक्सप्रेशन कहते हैं। बहुत सिंपल डिफिनेशन है, पर एक्चुअल में यही चीज़ है, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब इसके साथ होस्टिंग का कॉन्सेप्ट वर्क करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि नॉर्मल फंक्शन जब हम लोग बनाते हैं, फंक्शन कीवर्ड भाई आप यूज़ करते हो इस तरीके से, सम नाम से मान लो कोई फंक्शन बनाया, यहाँ पर आपने डिफिनेशन लिखी कि मान लो रिटर्न ए प्लस बी, ये आपने किया, यहाँ तक तो यू यूज़ कर सकते हो आप होस्टिंग में, मैंने अभी दिखाया था, ठीक है, ए कॉमा बी, क्योंकि नॉर्मल फंक्शन तो होस्टिंग में चलते हैं, वो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखा रखा है सबसे स्टार्टिंग में, ठीक है। पर यहाँ पर जब फंक्शन एक्सप्रेशन की बात आ जाती है तो मैं आपको साफ बोल दूंगा कि ये नहीं चलते हैं, ये होस्टिंग अप्लाई नहीं करते हैं। होस्टिंग आई लग रहा है, होस्टिंग मत समझ जाना। होस्टिंग क्या होता है, किसी भी चीज़ को सर्वर में स्टोर कराना या फिर अपनी वेबसाइट को एज अ इंटरनेट पर लेके आना, बहुत सिंपल में अगर बताएं तो। अब यहाँ पे अगर हम इसको यूज़ करना चाहें, ऊपर ऊपर मैं क्या करता हूँ, ग्रीट को चलाने की कोशिश करता हूँ, लगे हाथ देखो, जैसे मैं इसको चलाने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पर आएगा एरर, ओके, एरर आ गया कि can not access greet before initialization. आप कहोगे सर यहाँ पे आपने लेट से बनाया है इस वजह से, क्योंकि लेट आपके होस्टिंग को अप्लाई नहीं करता है। जाहिर सी बात है, अच्छी बात है, आप समझदार हो, ये कहोगे तो मैं वेर से भी बनाकर दिखा देता हूँ, तो वेर से भी नहीं चल रहा है। फिर ये कह रहा है greet is not a function, ठीक है। तो ये बोल सकते हैं कि अगर आप किसी वेरिएबल के साथ किसी फंक्शन को लिखते हो, एक्चुअल में उसको बोलेंगे किसी फंक्शन एक्सप्रेशन को लिखते हो, तो वो होस्टिंग का पालन नहीं करती है, क्योंकि वो वेरिएबल के साथ लिखी जा रही है, इसलिए आप चाहे वार लिखो चाहे लेट चाहे कॉन्स्ट, वो नहीं चलेगी। बिफोर देखो, जब आप बिफोर में कॉलिंग करोगे, आफ्टर में डिक्लेरेशन करोगे या डिक्लेयर करोगे, ठीक है। अगर मैं इसको उठा लूं और इसके नीचे डाल दूं, देन ये नॉर्मली वर्क करेगा, गुड मॉर्निंग प्रिंट कर दिया, ओके। ये चीज इसके साथ है। आई होप आपको होस्टिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। होस्टिंग के कॉन्सेप्ट में सिर्फ इतनी सी बात है कि वो कहता है कि जब भी कोड एग्जीक्यूट होगा उस दौरान हम लोग ये करते हैं कि पूरे कोड जो आपने लिखा उसको चेक करते हैं, और जहां जहां डिक्लेरेशन या डिक्लेयर जो आपने किया उसको नीचे रखा हुआ है वहां वहां हम इसको उठाकर ऊपर रख देंगे, ठीक है। वो आपको दिखेगा नहीं, पर वो लोग डिक्लेयर जो जो चीज़ें होती हैं, चाहे वेरिएबल चाहे फंक्शन, वो ऊपर रख देते हैं और आपका कोड में कोई एरर नहीं आने देते हैं। इसीलिए इंटरव्यू में हड़बड़ाना नहीं है, जब भी कोई कोड दे उसको समझो, ध्यान दो कि इसमें क्या हो रहा है एक्चुअल, और ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो इसी वीडियो के साथ। थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो आराम से क्लियर हो चुका होगा। अब अगर वीडियो इतनी पसंद आ गई हो तो प्लीज़ यार एक लाइक कर सकते हो, कमेंट में अपना कुछ फीडबैक शेयर कर सकते हो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग coding वीडियो क्वेश्चन नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। जनाब आज वीडियो में इतना ही था। Thanks for friends, जय हिंद, जय भारत।